दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों समसामयिक घटनाचक्र GS दृष्टि कम्प्यूटर एक परिचय के भाग छः में आप पढ़ेंगे computer software के बारे में कि computer software क्या है, सॉफ्टवेयर के कार्य और उपयोग क्या है, सॉफ्टवेयर के प्रमुख प्रकार जैसे system software, application software और utility software क्या है, इसके अलावा इन सभी के बारे में विस्तार से। दोस्तों ये वीडियो सभी परीक्षाओं के computer GK खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है, तो इसे तैयार करना बहुत ज़रूरी है। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो समसामयिक घटनाचक्र GS दृष्टि कम्प्यूटर एक परिचय का भाग छः। सबसे पहले जानते हैं दोस्तों computer software के बारे में। तो computer software क्या है? देखिए दोस्तों, बेहतर कार्यक्षमता को इंगित करने के लिए थ्रूपुट का प्रयोग किया जाता है और प्रति इकाई समय में computer द्वारा संपादित किए गए उपयोगी प्रोसेसिंग की संख्या को थ्रूपुट कहा जाता है। Hard hard drive, RAM, internet और नेटवर्क कनेक्शन के प्रदर्शन को मापने में थ्रूपुट का प्रयोग किया जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि प्रोसेस किए गए कार्य के प्रकार पर थ्रूपुट निर्भर करता है। रिस्पांस टाइम क्या होता है? तो computer की शब्दावली में जो रिस्पांस टाइम है दोस्तों, ये वो समय है जब प्रक्रिया यानी प्रोसेस तैयार स्थिति में हो और पहली बार सीपीयू को प्राप्त हो, इसको रिस्पांस टाइम कहते हैं। computer द्वारा प्रोसेसिंग और संपादित करने के लिए पहली प्रतिक्रिया के बीच का समय और बेहतर कार्यक्षमता के लिए रिस्पांस टाइम कम होना चाहिए। तो याद रखिएगा, रिस्पांस टाइम वह समय है जब प्रोसेस तैयार स्थिति में हो और पहली बार सीपीयू को प्राप्त हो। अगला है दोस्तों टर्न अराउंड टाइम यानी टीएटी क्या है? तो किसी प्रोसेस यानी प्रक्रिया को पूरा करने, किसी अनुरोध को पूरा करने में सीपीयू द्वारा लगने वाले समय को टर्न अराउंड टाइम कहते हैं। और सीपीयू को दिए जाने वाले कार्य तथा प्रोसेस के बाद प्राप्त परिणाम के बीच के समय को टर्न अराउंड टाइम कहते हैं। अब आइए जानते हैं दोस्तों सॉफ्टवेयर के कार्य, परिभाषा और उपयोग क्या है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि सॉफ्टवेयर क्या होता है। दोस्तों हार्डवेयर को यह बताना कि उसे क्या करना है, कब करना है और कैसे करना है, ये सॉफ्टवेयर के प्रमुख कार्य हैं। computer सिस्टम के कार्यों को नियंत्रित करना, हार्डवेयर के बीच समन्वय स्थापित करना और हार्डवेयर से निर्धारित कार्य कराने में जो है इसका यानी सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है।
इसकी परिभाषा जान लीजिए कि निर्देशों, प्रोग्रामों, नियमों और क्रियाओं का एक व्यवस्थित समूह जिसे यूजर छू नहीं सकते हैं उसे सॉफ्टवेयर कहते हैं। हार्डवेयर यदि इंजन है तो सॉफ्टवेयर उसका ईंधन होता है और प्रोग्राम, एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर एक ही चीज़ को इंगित करने में प्रयुक्त होते हैं। प्रोग्राम क्या होता है दोस्तों? प्रोग्राम जो होता है वो कंप्यूटर द्वारा किसी निश्चित और विशेष कार्य कराने के लिए प्रोग्रामर द्वारा तैयार किया गया निर्देशों का समूह होता है। प्रोग्रामर कौन है? तो प्रोग्रामर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर विशेषज्ञ होता है जो निर्धारित कार्य को पूरा करने के लिए कोड या प्रोग्राम तैयार करता है, उसकी जांच करता है, खामियां यानी बग्स को पहचान कर उसमें सुधार करता है और क्रियान्वयन यानी प्रोसेसिंग के दौरान उत्पन्न संभावनाओं पर विचार करने का कार्य प्रोग्रामर के द्वारा किया जाता है। अब आइए आगे देखते हैं दोस्तों सॉफ्टवेयर के प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं। तो एक है system software, दूसरा एप्लीकेशन और तीसरा utility software. आइए देखते हैं यूजर्स के बारे में। तो यूजर्स दोस्तों एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, operating software और हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का इस तरह से प्रयोग करते हैं। और देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों कि एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम क्या होता है। तो ऐसा सॉफ्टवेयर जिसे कंप्यूटर प्रोसेसर यानी सीपीयू क्रियान्वित करके वांछित परिणाम देता है। इस फाइल का extension name dot E X E होता है और प्रोग्रामों के निर्देशन का अनुपालन करना रन, एग्जीक्यूट, प्रोसेस और ऑपरेट होते हैं। उपयोग देखिए दोस्तों, हार्डवेयर जो होता है, हार्डवेयर system software द्वारा हार्डवेयर का नियंत्रण किया जाता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर द्वारा कार्यों का क्रियान्वयन करता है और ये सारे कार्य उपयोगकर्ता द्वारा किया जाता है। आइए देखते हैं सॉफ्टवेयर के बारे में। दोस्तों आप देख सकते हैं कि सॉफ्टवेयर में एक तो system software, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और utility software होते हैं। system software जो होते हैं इसमें operating system जैसे विंडोज, यूनिक्स, लिनक्स, एंड्राइड और मैक ओएस होते हैं। लैंग्वेज ट्रांसलेटर में कंपाइलर, असेंबलर और इंटरप्रेटर होते हैं। डिवाइस ड्राइवर में motherboard driver, keyboard driver, printer driver और स्कैनर ड्राइवर होते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंतर्गत word process, spreadsheet, database, accounting, page maker, Corel Draw, Photoshop, ये सभी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं। और utility software, antivirus, backup program, file manager को utility software कहा जाता है। system software के बारे में जानते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं कि system software प्रोग्रामों के वे सेट होते हैं जो कंप्यूटर को चलाने, कार्यों को नियंत्रित करने, संसाधनों का प्रबंधन करने के लिए जिम्मेदार हैं और ये हार्डवेयर तथा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से जुड़ा होता है। प्रोग्रामों का समूह जो कंप्यूटर सिस्टम के मूलभूत कार्यों को करने और उन्हें कार्य लायक बनाने के लिए तैयार करता है। और दोस्तों इसका कार्य कंप्यूटर तथा यूजर के बीच मध्यस्थ का कार्य, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के लिए पृष्ठभूमि तैयार करने का कार्य करना होता है। और system software के बिना कंप्यूटर एक बेजान मशीन होती है और इसका प्रयोग कंप्यूटर हार्डवेयर के लिए प्रयोग किया जाता है। system software के प्रकार जान लेते हैं। तो system software के प्रमुख प्रकार जो होते हैं दोस्तों, उसमें आप देख सकते हैं कि operating system, लैंग्वेज ट्रांसलेटर और डिवाइस ड्राइवर होते हैं। देखिए, प्रोग्रामों का वह व्यवस्थित समूह जो कंप्यूटर और यूजर्स के बीच की एक कड़ी होती है, इसे system software कहते हैं। जैसे कंप्यूटर के साथ बाहर से जोड़े जाने वाले किसी भी उपकरण, keyboard, mouse, printer, scanner, camera आदि को निर्देशित, नियंत्रित और उपयोग करने लायक बनाने में system software प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, system software के प्रमुख कार्य कौन से हैं? तो यूजर के आदेशों को हार्डवेयर तक पहुंचाना और परिणामों और संदेशों को यूजर तक पहुंचाना, यूजर के कंप्यूटर के साथ संचार के लिए इंटरफेस प्रदान करना, हार्डवेयर डिवाइसेज का प्रबंधन करना और डिस्क फाइल सिस्टम का प्रबंधन और देखरेख करना तथा एप्लीकेशन प्रोग्रामों का सहयोग करना, ये system software के प्रमुख कार्य हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि डिवाइस ड्राइवर में आजकल विभिन्न डिवाइस ड्राइवर पहले से ही operating system में लोडेड हैं, जिससे कंप्यूटर नए हार्डवेयर को उसी के अनुरूप संयोजित यानी कॉन्फ़िगर कर लेता है। इसमें plug and play devices device driver के उदाहरण हैं। लैंग्वेज ट्रांसलेटर, तो दोस्तों प्रोग्रामर के द्वारा हाई लेवल लैंग्वेज में सोर्स कोड लिखा जाता है, जिसे कंप्यूटर सीधे तौर पर समझने में असमर्थ होता है, क्योंकि कंप्यूटर बाइनरी यानी जीरो और वन को समझता है। इस समस्या के समाधान के लिए लैंग्वेज ट्रांसलेटर का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों system software में operating software, operating system, language translator और डिवाइस ड्राइवर महत्वपूर्ण होते हैं। आइए देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो कंपाइलर क्या होता है दोस्तों? एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर प्रोग्राम होता है जिसमें उच्च स्तरीय भाषा यानी हाइपर लैंग्वेज जो लैंग्वेज भाषा high high level language program को मशीनी भाषा में अनुवादित करने में प्रयोग किया जाता है। और कंपाइलर पूरे प्रोग्राम को एक ही बार में अनुवादित कर सभी गलतियों को लाइन क्रम में सूचित करने में प्रयुक्त होता है। और सबसे बड़ी बात यह कि पूरे सोर्स प्रोग्राम या सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में कंपाइल करके एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम तैयार करने में कंपाइलर का प्रयोग होता है। असेंबलर क्या है? तो एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर प्रोग्राम असेंबली या निम्न स्तरीय भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को मशीन भाषा में असेंबलिंग यानी परिवर्तित करने में प्रयुक्त किया जाता है। असेंबली भाषा में नेमोनिक कोड को बाइनरी कोड में परिवर्तित करने में प्रयोग किया जाता है।
और आप देख सकते हैं कि असेंबली भाषा सोर्स कोड है और असेंबलर और मशीनी भाषा ऑब्जेक्ट कोड होता है। इंटरप्रेटर क्या है? तो कंपाइलर की तरह इंटरप्रेटर भी एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर प्रोग्राम है और उच्च स्तरीय भाषा में तैयार किए गए प्रोग्राम को मशीनी भाषा में परिवर्तित करके क्रियान्वित करने में ये प्रयुक्त होता है। और इंटरप्रेटर प्रोग्राम के प्रत्येक लाइन को एक एक करके लाइन बाय लाइन मशीन भाषा में अनुवाद कर रन या एग्जीक्यूट करने में प्रयुक्त होता है। तो अगर जो आप देखें दोस्तों तो विंडोज के समान लिनक्स भी एक शक्तिशाली operating system है। लिनक्स मुफ्त यानी फ्री उपलब्ध है, जबकि विंडोज हेतु शुल्क देना होता है और विंडोज की तुलना में लिनक्स का प्रचलन सीमित है। आइए एक महत्वपूर्ण तथ्य जान लेते हैं, कंपाइलर और इंटरप्रेटर, इन दोनों में अंतर क्या होता है। तो कंपाइलर पूरे प्रोग्राम को एक साथ अनुवादित करने में सक्षम है, जबकि इंटरप्रेटर प्रोग्राम को एक एक लाइन करके अनुवादित करता है। कंपाइलर में सभी गलतियाँ एक साथ प्रदर्शित करने में प्रयुक्त होती हैं और इंटरप्रेटर एक गलती प्रदर्शित करने के बाद उसे दूर करने पर दूसरी गलती प्रदर्शित करने में प्रयुक्त होता है। कंपाइलर प्रोग्राम को मशीन भाषा में अनुवादित कर क्रियान्वित करने में अक्षम है, जबकि जो इंटरप्रेटर होता है वो प्रोग्राम को मशीन भाषा में अनुवादित करके क्रियान्वित करने में सक्षम है। कंपाइलर आउटपुट मशीन भाषा का ऑब्जेक्ट होता है और जबकि इंटरप्रेटर इसका आउटपुट सॉफ्टवेयर क्रियान्वयन का परिणाम होता है। कंपाइलर में अशुद्धियों को हटाने में गति इसकी धीमी होती है और इंटरप्रेटर अशुद्धियों को हटाने में तेज होता है। कंपाइलर संपादन में कम समय लगाता है, जबकि इंटरप्रेटर संपादन में अधिक समय लगाता है। तो ये था कंपाइलर और इंटरप्रेटर में अंतर। अब आइए जानते हैं दोस्तों operating system के प्रमुख प्रकार के बारे में। तो आप देख सकते हैं उपयोगकर्ता के आधार पर, विकास क्रम के आधार पर और काम के मोड के आधार पर ये तीन प्रकार के operating system होते हैं। उपयोगकर्ता के आधार पर, विकास क्रम के आधार पर और काम के मोड के आधार पर। दोस्तों देखिए, सिंगल यूजर operating system इस operating system पर एक बार में केवल एक व्यक्ति या यूजर को कार्य करने की अनुमति देती है। उपयोगकर्ता के आधार पर इसमें M S DOS, Windows 95 और 98 हैं। और दूसरा जो है उपयोगकर्ता के आधार पर मल्टी यूजर operating system, इस operating system पर एक बार में एक से अधिक व्यक्ति को अकाउंट बनाकर कार्य करने की अनुमति है, जैसे लिनक्स और यूनिक्स आदि। काम के मोड के आधार पर देखें तो कैरेक्टर या कमांड यूजर इंटरफेस, इस operating system में कंप्यूटर को ऑपरेट करने के लिए टाइपिंग के द्वारा विशेष प्रकार की कमांड केवल टेक्स्ट प्रयोग किए जाते हैं और कमांड को याद करने की आवश्यकता होती है, जैसे एम एस डॉस। और दूसरा है इसमें काम के मोड के आधार पर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, इस operating system में ग्राफिक्स पर आधारित माउस और कीबोर्ड के माध्यम से कंप्यूटर को इनपुट दिया जाता है।
ग्राफिक्स के रूप में सभी प्रकार के बटन, मेन्यू आदि इंटरफेस उपस्थित होते हैं। कमांड याद रखने की आवश्यकता नहीं है और कमांड मॉनिटर पर आइकन के रूप में प्रदर्शित होता है। डेवलपमेंट बेस्ड operating system यानी विकास क्रम के आधार पर अगर जो हम देखें तो इसमें देखिए कौन-कौन से हैं। Serial operating system, embedded operating system, batch operating system, network operating system, multi programming operating system, open और क्लोज्ड सोर्स operating system और डिस्ट्रीब्यूटिंग operating system. तो ये operating system के विकास क्रम के आधार पर जो वर्गीकरण है उनको देख सकते हैं। आइए देख लेते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर जो वर्गीकरण है, multi processing operating system, time sharing operating system, multi user operating system और रियल टाइम operating system होते हैं। सबसे पहले operating system में हम जानेंगे सीरियल operating system के बारे में। तो आप देखिए दोस्तों, इसमें एक एक कार्यों यानी प्रोसेसेज या जॉब्स का एक एक करके सीरियली क्रियान्वयन किया जाता है। एम एस डॉस इसका उदाहरण है। और इसकी हानि ये है कि जब प्रोसेस यानी जॉब की पूर्णता के बाद दूसरे का क्रियान्वयन किया जा सकता है, अब इसका प्रयोग न के बराबर होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो सीरियल operating system का एक फ्लो चार्ट बनाया गया है, इसमें एक एक करके प्रोसेसेस या कार्यों का क्रियान्वयन सीरियल के आधार पर किया जाता है। Job one, job two, job N. तो सबसे पहले जॉब वन तैयार होगा, फिर जॉब टू, उसके बाद जॉब एन, ये सीपीयू को निर्देशित करेगा। दूसरा है बैच operating system, तो इसको जानना बहुत ज़रूरी है। बैच operating system क्या होता है, आइए जान लेते हैं। इसमें एक ही प्रकृति यानी सिमिलर कार्यों के प्रोसेस या जॉब्स को एक बैच के रूप में संगठित करके समूह में क्रियान्वयन किया जाता है, जैसे पेरोल सिस्टम, बैंक स्टेटमेंट। इसका लाभ ये है कि जॉब के क्रियान्वयन के लिए कंप्यूटर के सभी संसाधन उपलब्ध होते हैं। सीपीयू का खाली समय यानी आइडल टाइम बहुत कम होता है। इसकी हानि ये है कि डीबग करना इसको कठिन है, कोई जॉब फेल होने पर अन्य जॉब को अज्ञात समय के लिए प्रतीक्षा के लिए रुकना पड़ता है बैच operating system में। दोस्तों बैच operating system का आप जो फ्लो चार्ट है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि job one two three four five six seven job N तक हैं। अगर जो वन और वन और थ्री सिमिलर हैं तो जॉब वन और थ्री का एक बैच बना दिया जाता है, तब उस हिसाब से कंप्यूटर को निर्देश दिया जाता है। जैसे दो, चार और पाँच आपके सिमिलर हैं तो इनको एक बैच बनाकर इसका कार्य संपादन किया जाता है।
तीसरा एम्बेडेड operating system है, तो किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के भीतर स्थित प्रोसेसर के प्रयोग के लिए operating system embedded operating system है। ये रीड ओनली मेमोरी में उपस्थित स्टोर्ड होता है और घरेलू उपयोग वाले उपकरण जैसे microwave machine, washing machine, DVD player, car management system, traffic control, electronic घड़ी आदि में प्रयोग किया जाता है। एम्बेडेड operating system में डिवाइस ड्राइवर, आरटीओएस यानी real time operating system, difference board design और फिल्मवेयर का प्रयोग किया जाता है। इसी तरह आप नेटवर्क operating system को देख सकते हैं। ये operating system एक सर्वर पर चलने में प्रयोग किया जाता है। डेटा सुरक्षा, यूजर समूह, एप्लीकेशन और अन्य नेटवर्किंग कार्यों को प्रतिबंधित करने में ये सक्षम है। इसके निजी नेटवर्क पर फाइलों, printer, एप्लीकेशन सुरक्षा और अन्य कार्यों की साझा पहुंच की अनुमति है। इसका उदाहरण ये है कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ सर्वर 2003-2008, यूनिक्स, लिनक्स, मैक ओएस और यक्स और बीएसडी ये इसके उदाहरण हैं। और नेटवर्क operating system के जो लाभ हैं उसमें ये है कि केंद्रीकृत सर्वर सुरक्षा और नई प्रौद्योगिकी और हार्डवेयर की सिस्टम में स्वीकृति होती है। इसकी हानि ये है नेटवर्क operating system की ये महंगे सर्वर, अधिक कार्य के स्थान पर केंद्रीय स्थान पर निर्भरता होती है। तो यहाँ पर इस चित्र में आप देखिए client one, client two, file server है और क्लाइंट थ्री, फोर, ये सभी नेटवर्क operating system से एक साथ जुड़कर ये कार्य कर सकते हैं। पांचवा आप देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड operating system. तो कई सारे प्रोसेसर तथा मेमोरीज का उपयोग करके विभिन्न एप्लीकेशन को चलाने में ये सक्षम होता है। कई सारे यूजर द्वारा उपयोग होने के कारण इसका नाम लूजली कपल्ड operating system है। डिस्ट्रीब्यूटेड operating system का लाभ ये है कि एक सिस्टम के बिगड़ जाने पर अन्य सिस्टम का सरलतम उपयोग संभव है और इसकी हानि ये है कि मुख्य नेटवर्क के फेल होने पर पूरा संचालन ठप हो जाता है और महंगे होने के कारण इसकी उपयोगिता कम है। देखिए डीओएस यानी डिस्ट्रीब्यूटेड operating system में CPU disk memory, CPU disk memory और सीपीयू डिस्क मेमोरी ये सभी जो हैं एक दूसरे से संबंधित होकर कार्य करते हैं। मल्टी टास्क operating system के बारे में जानते हैं दोस्तों, तो एक साथ कई टास्क यानी एक से अधिक कार्य संपन्न करने में ये प्रयुक्त होते हैं। प्रोसेसर द्वारा कुछ समय चालू प्रोग्राम को टास्क देने पर भी टास्क साथ साथ संपादित हो जाते हैं। वास्तव में सीपीयू द्वारा अलग-अलग प्रोसेसेज पर समय प्रदान किया जाता है और टास्क इतनी तेज़ी से संपन्न होता है कि यूजर के सभी काम एक साथ होते हुए प्रतीत होते हैं। इसमें आप देख लीजिए कि time sharing, multi operating system, real time operating system और मल्टी यूजर operating system का प्रयोग किया जाता है। टाइम शेयरिंग operating system प्रत्येक यूजर को संसाधनों के साझा प्रयोग के लिए उपयोग में कुछ समय या स्लाइस टाइम क्वांटम देकर प्रयुक्त होता है। प्रत्येक यूजर का अकाउंट बनाकर पर, पर मशीन के अनुसार उपयोग किया जाता है। जैसे वर्ड, ईमेल, टैली, ये टाइम शेयरिंग operating system के द्वारा सीपीयू को निर्देशन दिया जाता है। मल्टी प्रोग्रामिंग operating system में एक साथ कई प्रोसेसेज जॉब्स करने में सक्षम होते हैं। कई प्रोग्राम यानी मैसेज प्रोसेसेज या जॉब्स को एक साथ क्रियान्वित न करके एक बार में एक ही प्रोसेस करने में सक्षम होता है। मुख्य मेमोरी का कुछ हिस्सा प्रत्येक प्रोग्राम के लिए आवंटित होता है और मुख्य मेमोरी का स्टोरेज क्षमता बहुत अधिक होती है। एक प्रोसेस में व्यस्त होने पर भी दूसरे प्रोसेस का क्रियान्वयन किया जाता है और इसमें समय की बचत होती है। इसी तरह रियल टाइम operating system ये निर्धारित समय सीमा के परिणाम देने का महत्व है। एक प्रोग्राम के परिणाम का दूसरे प्रोग्राम के डेटा में रूप में प्रयुक्त होता है और पहले प्रोग्राम के क्रियान्वयन में देरी से दूसरे प्रोग्राम का क्रियान्वयन और परिणाम के रुकने की संभावना होती है। उपग्रहों के संचालन, हवाई जहाज के नियंत्रण, परमाणु भट्टी, वैज्ञानिक अनुसंधान, रक्षा, चिकित्सा, रेलवे आरक्षण, रोबोटिक्स और औद्योगिक नियंत्रण में रियल टाइम operating system का प्रयोग किया जाता है। इसका उदाहरण लिनक्स है। मल्टी यूजर operating system तो दोस्तों नेटवर्क में जुड़े कंप्यूटर सिस्टम में प्रयुक्त होता है और विभिन्न यूजर एक समय में एक ही प्रोग्राम करने में सक्षम होते हैं, जैसे यूनिक्स, लिनक्स, विंडोज़ सेवन, ये सभी मल्टी यूजर operating system के उदाहरण हैं। मल्टी प्रोग्रामर operating system में आप देख सकते हैं कि कई प्रकार के जो कार्य होते हैं वो एक साथ संपादित होते हुए दिख रहे हैं आपको यहाँ पर इस चार्ट के माध्यम से। आइए देखते हैं ओपन सोर्स और क्लोज्ड सोर्स operating system के बारे में। सबसे पहले जानते हैं ओपन सोर्स यानी ओएस के बारे में। सॉफ्टवेयर का कर्नेल या सोर्स कोड सभी के लिए उपलब्ध होता है, कोई भी अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें परिवर्तन करके उपयोग कर सकता है और पूर्ण रूप से स्वतंत्र यानी इस पर किसी का अधिकार नहीं है। ये निःशुल्क यानी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। जैसे लिनक्स, गूगल का एंड्रॉयड ओएस, ये ओपन सोर्स operating system के उदाहरण हैं। क्लोज्ड सोर्स तो ये सॉफ्टवेयर का सोर्स कोड गुप्त होता है, कोई भी इसमें परिवर्तन करने में सक्षम नहीं होता है। कोई यूजर निर्धारित शुल्क चुकाकर इसका प्रयोग करने में सक्षम हो जाता है, जैसे विंडोज, एप्पल का आईफोन ओएस, ये क्लोज्ड सोर्स जो हैं operating system के उदाहरण हैं। अब आइए कुछ लोकप्रिय ऑपरेटिंग सिस्टम्स के बारे में जान लेते हैं।
देखिए, 1981 में माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित एकल यूजर यानी single user operating system command prompt पर आधारित था। एम एस डॉस के बारे में जान लेते हैं कि एम एस डॉस ये 1981 में विकसित हुआ था। यूजर को कमांड और सिंटेक्स याद करने की ज़रूरत होती थी और ये एक 16 बिट का operating system था। यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट विंडोज एनटी के बारे में जानते हैं तो Windows NT multi processing, multi user और टाइम शेयरिंग ओएस से लैस कंप्यूटर नेटवर्क में उपयोग के लिए निर्मित किया गया था। ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का उपयोग इसमें किया जाता था और नेटवर्क, संचार और डेटा सुरक्षा की अनेक विशेषताएं विंडोज नेट में उपलब्ध थीं। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज या एम एस विंडोज, तो एम एस डॉस की कमियों को दूर करने के लिए 1990 में विंडोज़ 3.0 जारी हुआ और विंडोज जो है 3 ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर आधारित था। चित्र, ग्राफ, अक्षर और कार्य किए जाने में प्रयुक्त किया जाता था। मल्टीटास्किंग के फीचर निहित थे। एक प्रोग्राम का दूसरे के साथ उपयोगी था और विंडोज पर आधारित सभी प्रोग्राम की कार्य पद्धति लगभग समान थी। विंडोज 95, 98, विंडोज मी यानी millennium, Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 10 ये सभी माइक्रोसॉफ्ट विंडोज के उदाहरण हैं। यूनिक्स और लिनक्स के बारे में जानते हैं दोस्तों। यूनिक्स उन्नीस सौ उनहत्तर में बेल लेबोरेटरीज के केन थॉम्पसन और डेनिस रिची द्वारा विकसित किया गया था। ये नेटवर्क और संचार के लिए निर्मित पहला सॉफ्टवेयर था। हाई लेवल लैंग्वेज यानी सी लैंग्वेज में लिखित प्रथम operating system था और विंडोज operating system की अपेक्षा यूनिक्स में ज़्यादा फीचर उपलब्ध हैं। लिनक्स तो लिनस टोरवाल्ड्स के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में लिनक्स का विकास किया गया। ये मुफ्त में उपलब्ध ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर और किसी भी प्रोग्रामर द्वारा सुधार करने के लिए ये खुला सॉफ्टवेयर है। इसका पहचान चिन्ह टक्स नामक पेंगुइन है। ये लिनक्स का जो है पहचान चिन्ह है। अब आइए सबसे महत्वपूर्ण एंड्रॉयड operating system के बारे में जानते हैं। तो टच स्क्रीन मोबाइल फ़ोन जैसे स्मार्टफोन, टैबलेट आदि के लिए गूगल कंपनी द्वारा एंड्रॉयड operating system विकसित किया गया। ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का उपयोग किया जाता है इसमें। लिनक्स और अन्य ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर के संशोधित संस्करण पर आधारित सोर्स कोड जो है एंड्रॉयड में प्रयोग किया जाता है। विशेषीकृत एप्लीकेशन के बारे में जानते हैं कि ये क्या होते हैं। दोस्तों, किसी यूजर यानी संस्था, संगठन की विशेष ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जो है कस्टमाइज्ड एप्लीकेशन, स्पेशल एप्लीकेशन विकसित किए जाते हैं। हाई लेवल लैंग्वेज के प्रयोग उपरांत ये विकसित होता है, जैसे रेलवे आरक्षण, वायुयान नियंत्रण, विश्लेषण, माल सूची नियंत्रण यानी इन्वेंट्री कंट्रोल और भुगतान यानी पेरोल आदि में विशेषीकृत एप्लीकेशन का प्रयोग किया जाता है।
एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तो आप जानते हैं कि प्रोग्रामों का व्यवस्थित समूह जो यूजर को किसी खास कार्य करने के लिए निर्मित किया जाता है। system software और यूजर के बीच समन्वय स्थापित करने में उपयोगी है और operating system द्वारा तैयार पृष्ठभूमि यानी बैकग्राउंड पर ही ये कार्य करने में सक्षम है। system software जहां बैकएंड में संचालित है, वहीं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर फ्रंटएंड में संचालित होता है। और सामान्य एप्लीकेशन की बात करें तो किसी यूजर, संस्था, संगठन की सामान्य ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ये विकसित किया गया है। दस्तावेज या डेटाबेस तैयार करना, इसका प्रबंधन करना, चित्र बनाना, प्रेजेंटेशन करना, खेल खेलना, ये सभी सामान्य एप्लीकेशन के कार्य हैं। इसके उदाहरण में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, मीडिया प्लेयर और सीएडी और सीएएम ये सामान्य एप्लीकेशन के उदाहरण हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा कंप्यूटर एक परिचय में computer software क्या है, इसके कार्य और उपयोग क्या है और कम, computer software के प्रमुख प्रकारों के बारे में आपने इसमें विस्तार से पढ़ा। ये प्रश्न आगामी परीक्षाओं के कंप्यूटर खंड में आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इसको तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।